हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में MVA cooking kitchen and home tips. आज मैं आपके लिए kitchen की इतनी अच्छी टिप लेके आई हूँ कि आपने कहीं नहीं सुनी होगी और ये हंड्रेड परसेंट कारगर है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। मैंने ये चार shakarkandi ली हैं और हमें ज़्यादातर शिकायत रहती है कि हमें बाज़ार की बहुत अच्छी लगती है shakarkandi, घर की इतनी मीठी नहीं होती। आज मैं आपके साथ एक अच्छ, बहुत ही अच्छी टिप शेयर करने वाली हूँ। हम इसको नॉर्मल तरीके से ही उबालेंगे, जैसे उबालते हैं हमेशा। बस हम इसको आधा काट लेंगे और ये अंदर से ख़राब निकल आई है, इसको हम नहीं उबालेंगे। इसे काटने के ये कई सारे फ़ायदे हैं। एक तो हमें पता लग जाता है कि ये गंदी है या अच्छी है, हम सिर्फ साफ़ वाली ही उबालेंगे। सबसे पहले आपको अपनी shakarkandi को बहुत अच्छे से रगड़ के धोना है, आपने गंदी नहीं उबालनी है, उसमें ज़रा से भी मिट्टी नहीं होनी चाहिए। जो भी साफ़ होंगे पीस हम वही उबालेंगे। और ये मैंने सारे पीस यहाँ काट लिए हैं। इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी, लगभग एक कटोरी, लगभग एक कटोरी पानी है ये। अब टाइम है इसको meetha karne का। हम इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे, ये इतना काफ़ी होगा। इसको हम बारीक बारीक काट लेंगे और इसको उबलते हुए इस पानी में डालेंगे। इससे कितनी भी फीकी हो ये shakarkandi, बिल्कुल मीठी हो जाएगी। इतना काफ़ी है, इससे ज़्यादा नहीं। ये भी मैंने बचा लिया इसमें से टुकड़ा। इसमें चीनी मत डालिएगा उबालते हुए, क्योंकि वो shakarkandi को कड़वा कर देगी और पानी को बहुत चीड़ा कर देगी और बहुत ज़्यादा चिकनाई की वजह से आपका कुकर भी बहुत गंदा हो जाएगा। गंदा इससे भी हो जाएगा, लेकिन ये जो है इसकी मिठास को मेंटेन कर लेगी, अच्छे से बैलेंस कर लेगी इसकी मिठास को, और इसमें एक टेक्सचर आ जाएगा जिससे ये बहुत स्वाद लगेगी, जैसे बाज़ार की लगती है। तो इसके बाद हम इसे उबालेंगे नॉर्मल तरीके से। बस अब हम इसे सिर्फ दो सीटी देंगे तेज पे, और उसके बाद हम नॉर्मल तरीके से अपना खा सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। Thank you, keep watching.